संन्यास के बाद वापस आ रहा है जसप्रीत बुमराह का दोस्त, करता है सबसे खतरनाक गेंदबाजी। श्रीलंका में हार के बाद rohit sharma ने लिया सबसे बड़ा फैसला। अब मैदान पर रोहित का दोस्त आएगा, भारत को वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप और चैंपियंस ट्रॉफी जीताएगा, फिर करेगा संन्यास का ऐलान। श्रीलंका के दौरे पर team india की हार बुरी तरीके से हुई, जिसके बाद rohit sharma नाराज बताए जा रहे थे और अब उन्होंने अपने सबसे खतरनाक गेंदबाज की संन्यास के बाद वापसी कराने का फैसला कर लिया, जिसे देखकर हर कोई हैरान रह गया। rohit sharma ने इशारों इशारों में बता दिया कि टीम में बदलाव किया जाएगा, मगर इतना बड़ा बदलाव कर देंगे किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था। जो गेंदबाज सिर्फ और सिर्फ तबाही मचाने के लिए पूरी दुनिया में बदनाम है, जिस गेंदबाज के आगे दुनिया के अच्छे अच्छे बल्लेबाज घुटने टेक देते हैं, जो जसप्रीत बुमराह को सबसे ज्यादा प्यारा है, उस गेंदबाज के मैदान में वापसी होने जा रही है। श्रीलंका से हार के 2 दिन बाद ही rohit sharma ने अपने दोस्त की वापसी का ऐलान कर दिया, जिसके बाद अब cricket की दुनिया में तहलका मच गया है। जसप्रीत बुमराह की तोड़ का कोई भी गेंदबाज team india में नहीं है। लगातार मयंक यादव को टीम में खिलाने की मांग हो रही है, क्योंकि मयंक यादव के पास अच्छी खासी स्पीड है, लेकिन इसके बावजूद अभी तक उनको डेब्यू का मौका नहीं मिल पाया। मोहम्मद शमी के टीम से जाने के बाद गेंदबाजों की कमी खल रही थी, लेकिन श्रीलंका की सीरीज के दौरान तो सारी पोल ही भारतीय टीम की खुल गई। कोई भी गेंदबाज असरदार साबित नहीं हुआ, जिसके बाद हर किसी को जसप्रीत बुमराह और उनके दोस्त की याद आने लगी। और अब rohit sharma ने बांग्लादेश के खिलाफ होने वाली टेस्ट सीरीज से पहले ही अपने दोस्त की वापसी का ऐलान कर दिया। मतलब साफ है कि rohit sharma किसी भी तरीके से टेस्ट सीरीज में रिस्क नहीं लेना चाहते और असली खेल तो बांग्लादेश के खिलाफ ही देखने को मिलने वाला है। जिस गेंदबाज के वापसी होने जा रही वह कोई और नहीं बल्कि team india की आन बान शान मोहम्मद शमी है। संन्यास की बात आप सोच रहे होंगे कि हमने उन पर क्यों बताई, तो आपको बता दें कि जिस तरीके से मोहम्मद शमी चोटिल हुए थे, cricket के एक्सपर्ट मान रहे थे और तो और फैंस भी कह रहे थे कि अब शायद ही शमी की वापसी हो पाए। कई लोगों का कहना था कि शमी का समझ लो संन्यास हो गया, अब कभी भी मैदान पर शमी लौट नहीं पाएंगे। विश्व कप के दौरान मोहम्मद शमी ने सबसे अच्छी गेंदबाजी की थी और भारतीय टीम को फाइनल तक पहुंचाया था, मगर विश्व कप के बाद उनके चोटिल होने से team india को काफी नुकसान उठाना पड़ा। T20 विश्व कप में तो इस बार जसप्रीत बुमराह ने किसी तरीके से नया पार लगा दी, लेकिन फिर भी शमी की कमी खल रही थी। हर किसी के जहन में सिर्फ एक ही सवाल था कि आखिरकार शमी के वापसी टीम में कब होगी। और अब बांग्लादेश के सीरीज से पहले मोहम्मद शमी की वापसी का ऐलान हो चुका है। मोहम्मद शमी का जो वीडियो सामने है उसमें शमी पूरी तैयारी के साथ मैदान पर वापसी की कोशिश करते दिखे। पहले ही BCCI की तरफ से ऐलान किया गया था कि मोहम्मद शमी के फिट होते ही उनको मौका दिया जाएगा और अब वक्त आ गया जब जसप्रीत बुमराह के साथ मोहम्मद शमी कोहराम मचाते हुए कहर ढाने के लिए तैयार बैठे हैं। अगले महीने बांग्लादेश भारत के दौरे पर आएगी और 2 टेस्ट मैच और 3 T20 series खेली जाएगी, जिसमें आपको जसप्रीत बुमराह और शमी भी खेलते हुए दिखाई देने वाले हैं। दोस्तों, आपको क्या लगता है, जिस तरीके की गेंदबाजी मोहम्मद शमी ने पहले की थी वैसी ही गेंदबाजी टीम में वापसी की बात कर पाएंगे या नहीं? शमी को क्या जल्द से जल्द टीम में मौका मिलना चाहिए या नहीं? इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में बताएं।